आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन में Whatsapp Par Hindi Mein Typing करना चाहते हैं तो कैसे करें, Whatsapp पर हिंदी में कैसे लिखें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर ओपन करिए, उसके बाद ऊपर सर्च बार पे क्लिक करिए, यहाँ पे टाइप करके सर्च करिए जी बोर्ड। तो जी बोर्ड आएगा इस तरीके से, तो इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पे चेक करिए, अगर आपके फ़ोन में जी बोर्ड डाउनलोड नहीं है तो इसे डाउनलोड करिए। वैसे ज़्यादातर फ़ोन में जी बोर्ड पहले से डाउनलोड होता है, बट अगर आपके फ़ोन में डाउनलोड नहीं है तो इसे डाउनलोड करिए। हमारे फ़ोन में ऑलरेडी डाउनलोड है, तो यहाँ से हम बाहर आएंगे। तो इसे डाउनलोड करके अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिए। नीचे आने के बाद इस तरीके से एडिशनल सेटिंग्स आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर लैंग्वेजेस एंड इनपुट आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब नीचे यहाँ पे मैनेज कीबोर्ड आएगा, तो मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक करिए। यहाँ पे अब जी बोर्ड आएगा, अगर आपका ये ऑफ है इस तरीके से तो इस पर क्लिक करिए और इसे ऑन करिए। इसे ऑन करने के बाद बैक आइए। उसके बाद यहाँ पे करंट कीबोर्ड आएगा, तो करंट कीबोर्ड पे क्लिक करिए। करंट कीबोर्ड में इस तरीके से जी बोर्ड आएगा, तो जी बोर्ड पे क्लिक करिए और जी बोर्ड को सेलेक्ट करिए। यहाँ पे जी बोर्ड सेलेक्ट करने के बाद अपने फ़ोन में अब व्हाट्सएप ओपन करिए। तो जी बोर्ड सेट होने के बाद अब यहाँ पे जी बोर्ड आ रहा है, ऊपर आएगा ये सेटिंग्स का आइकन, इस पे क्लिक करिए। ऊपर लैंग्वेजेस आएगा, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे ऐड लैंग्वेज या फिर ऐड कीबोर्ड आएगा, तो इस पे क्लिक करिए। ऊपर आएगा हिंदी इंडिया, तो इस पे क्लिक करिए। इसे सेलेक्ट करके नीचे डन पे क्लिक करिए। डन करने के बाद अब हिंदी ऐड हो चुकी है, तो यहाँ से अब बैक आ जाइए। उसके बाद जब आप कीबोर्ड ओपन करेंगे तो जब आपको हिंदी में टाइपिंग करनी है तो नीचे स्पेस बार पे दो से तीन सेकंड दबा के रखिए। उसके बाद हिंदी आएगा नीचे, इस पर क्लिक करिए। हिंदी सेलेक्ट करके जो आप टाइप करेंगे वो हिंदी में टाइप हो रहा है इस तरीके से। और जब आपको वापस इंग्लिश में टाइपिंग करनी है तो स्पेस बार पे दो से तीन सेकंड प्रेस करेंगे, ऊपर इंग्लिश आएगा, इंग्लिश सेलेक्ट करिए। तो इस तरीके से हिंदी में आप टाइपिंग करें व्हाट्सएप में। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।